कनाडा भेजने के नाम पर 55 लाख रुपए ठगने की झूठी शिकायत देकर मुकदमा दर्ज कराने वाले भाजपा के पूर्व पार्षद श्याम सुंदर को मॉडल टाउन थाना पुलिस ने किया गिरफ्तार। आरोपी को बुधवार को न्यायालय में पेश कर उसे जेल भेज दिया गया। आरोपी ने दंपत्ति के लेटर पैड पर फर्जी हस्ताक्षर कर इकरारनामा तैयार किया और पुलिस को शिकायत देकर झूठी रिपोर्ट दर्ज कराई थी। मामले की जांच हुई तो आरोपी खुद दोषी मिला। पुलिस ने आरोपी पूर्व पार्षद और उसके बेटे के खिलाफ धोखाधड़ी का झूठा मुकदमा दर्ज कराने पर केस दर्ज किया था। मॉडल टाउन निवासी संजीव अरोड़ा ने बताया कि वह रिफाइनरी में काम करता है। उसकी पत्नी सीमा की SNS company limited के नाम से कंस्ट्रक्शन कंपनी है। वार्ड 1 के पूर्व पार्षद श्याम सुंदर ने उनके घर आना जाना शुरू किया और भाईचारा बढ़ाया। इसके बाद उन्होंने रिफाइनरी में काम दिलाने का दबाव बनाया, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। इसके बाद उसने पैसों का दबाव बनाना शुरू किया। आरोपी श्याम सुंदर ने उसकी कंपनी के कर्मचारी के साथ मिलकर उसकी और उसकी पत्नी की कंपनी के लेटर पैड चोरी किए। इसके बाद लेटर पैड पर 55 लाख रुपए कनाडा भेजने का फर्जी इकरारनामा बनाया और विदेश भेजने के नाम पर 55 लाख रुपए की धोखाधड़ी करने की मॉडल टाउन में शिकायत दी। आरोपी श्याम सुंदर ने अपने बेटे गौरव को गवाह बनाया था। मामले में जांच चल ही रही थी कि आरोपी ने उसकी पत्नी सीमा की कंस्ट्रक्शन कंपनी SNS के लेटर पैड चोरी किए और उसी लेटर पैड पर एक पत्नी की तरफ से श्याम सुंदर को कंपनी में 3 लाख प्रति माह के हिसाब से वेतन का नियुक्ति पत्र तैयार किया।
मामला क्या है, श्याम सुंदर है जो शायद वो MC होता था पहले, श्याम सुंदर शांति नगर में रहता है। उसने बड़े पंगे डाले हुए हैं, 2017 से लेके आज तक बड़ा परेशान कर रखा है जी। इतने उल्टे सुलटे केस है कि हमारा पूरा परिवार बिखर गया है और बच्चे भी बाहर पढ़ने के लिए भेजे हुए हैं। कोई नहीं हाल, इतना बुरा हाल किया हुआ है कि बस छुप छुप के रहना पड़ा है शहर में।
ये एक शांति नगर में रहता है, पूर्व पार्षद श्याम सुंदर, 42A इसका घर है। ये बड़े दिनों से हमको परेशान कर रहा है। इसको 1-1.5 साल हो गया है। पहले इसने अपनी लड़की और अपनी पत्नी के द्वारा कपड़े फाड़कर पुलिस चौकी में पेश हो गया था कि मेरी लड़की के साथ इसने गलत आरोप लगाए हैं। जब पुलिस जांच की अच्छी तरीके से तो उसमें वह झूठा साबित किया गया और इसकी लड़की पे और इसकी पत्नी पे 182 की धारा लगाई। उसके बाद इसने और इसके लड़के ने दोनों ने मिलकर प्लानिंग की कि इसको विदेश भेजने के आरोप में हम फंसाते हैं। इन्होंने हमारे पर झूठे आरोप लगाए, 55 लाख रुपए लेन देन का कुछ आरोप लगाया जो हमको बाद में पता लगा। पुलिस वालों ने भी जांच की, फिर वही पुलिस वालों ने इकोनॉमिक सेल में ये केस चला गया। इकोनॉमिक सेल में यह सारी जांच की, उसमें भी वह झूठा पाया गया।
इसमें उसकी पत्नी के हस्ताक्षर किए गए, यह भी झूठा मुकदमा दर्ज कराया गया। पुलिस की इकोनॉमिक सेल और ISFL team ने मामले की जांच की। मधुबन में हस्ताक्षर की जांच की गई तो सब फर्जी मिला। इसके बाद पुलिस ने आरोपी श्याम सुंदर और उसके बेटे गौरव के खिलाफ झूठी शिकायत देने के मामले में धोखाधड़ी के रिपोर्ट दर्ज की गई। पुलिस ने आरोपी को मंगलवार को गिरफ्तार किया और बुधवार को उसे कोर्ट में पेश किया गया।
ये मॉडल टाउन थाने की घटना है। कोई उसने जो जिस पूर्व पार्षद को गिरफ्तार किया है, उसने एक किसी का लेटर पैड यूज़ किया था और उसके फर्जी साइन इसने कर दिए थे। तो FSL से हमने उसकी जांच करवाई, वो फर्जी पाए गए, तो उस आधार पर उसको कल गिरफ्तार किया गया है। आज उसको कोर्ट में पेश कर दिया।
Bureau report, city Tehelka.